अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक नई रेसिपी। हम घर पर बनाएंगे sambhar masala. इसे आप एक बार बनाकर कई महीनों तक का स्टोर कर सकते हैं। आप एयर टाइट बर्तन में रख कर इसे फ्रिज में रख के हम दो से तीन महीना यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर देख लेंगे इंग्रेडिएंट्स। हमने यहाँ पर लिया है करी पत्ता, आधा कप के करीब हमने करी पत्ता ले लिया है और करी पत्ते को हमें पहले से धुलकर अच्छे से सुखा लेना है। यहाँ पर हम ले लेंगे लाल मिर्च, छः से सात लाल मिर्च लिया है हमने। यहाँ पर ले लेंगे चने की दाल, इसी चम्मच से हमने दो चम्मच उड़द की दाल ली है और दो चम्मच हमने चने की दाल ली है। जो भी मसाले लिए इसी चम्मच से हमने लिए हैं। तो हमने चने की दाल और बिगर छिलटे वाले उड़द की दाल ली है। यहाँ पर हम ले लेंगे थोड़ा सा दालचीनी, ज़्यादा नहीं लेना है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हमारे sambhar powder में। आधा छोटा चम्मच सौंफ ले लेना है। एक छोटा चम्मच हमें ले लेना है काली मिर्च, एक चम्मच ले लेना है हमें राई के दाने और एक चम्मच ले लेना है हमें ज़ीरा। और हमें ले लेना है यहाँ पे थोड़ा सा सूखा नारियल, ज़्यादा नहीं लेना है, एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ पर हम ले लेंगे हींग, ये बांधनी हींग है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, इसलिए हमने यहाँ पर थोड़ी सी ली है। अगर आप पाउडर हींग ले तो एक छोटा चम्मच भर कर ले लें हींग को। अब यहाँ पर हम रख देंगे कढ़ाई, कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद हम डाल देंगे हमने जो चने की दाल और बिगर छिलटे वाले उड़द की दाल, मिर्ची और कड़ी पत्ते लिए थे, डाल देना है। आंच स्लो ही रखना है। राई डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। इसके बाद हमें डाल देना है इसमें हमने जो काली मिर्ची ली थी। अब इसमें हम डाल देंगे सौंफ। हमें इन्हें ड्राई रोस्ट करना है स्लो आंच पर। इसमें हम डाल देंगे हमने जो सूखा नारियल लिया था वो डाल देना है। हमें दालचीनी भी डाल देनी है और हींग नहीं डालना है, हींग हमें साइड में निकाल लेना है। इसे हमें स्लो आंच पर चलाते रहना है और ड्राई रोस्ट करना है। आंच मीडियम या तेज़ ना करें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे और अच्छे से ड्राई रोस्ट नहीं होंगे। थोड़े थोड़े टाइम पे हमें चलाते रहना है अपने इन मसालों को। इनमें से हल्की हल्की खुशबू आने लगे और कलर चेंज हो जाए तब तक का हमें इन्हें ड्राई रोस्ट करना है। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। इसे आप एक बार बनाकर कई महीनों तक का एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हैं। जब आपको sambhar बनाना हो तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छे लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें नई नई रेसिपी के लिए। हमें थोड़े थोड़े टाइम पे चलाते रहना है। देखिए आप देख सकते हैं हल्का हल्का कलर चेंज होना चालू हो चुका है। थोड़ी देर हम इन्हें और भुनेंगे।
इन्हें भुनने में पाँच से सात मिनट के ऊपर लग जाता है, तो आप उतना ही टाइम दें। यहाँ पर हमारे जो है अच्छे से ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसे हम ठंडा होने देंगे। जब हमारे मसाले ठंडे हो जाएंगे तो हम इसे पीस लेंगे। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच ले लेना है हमें हल्दी पाउडर। हमने इसे सिर्फ कलर के लिए लिया है ताकि हमारे sambhar में अच्छा कलर आए। एक चौथाई चम्मच ले लेना है हमें कश्मीरी लाल मिर्च, ये भी सिर्फ कलर के लिए है। हमने बाकी जो मिर्चें ली थी वो तीखी नहीं थी, ये भी तीखी नहीं है। देखिए हमारा जो है मसाले हमने जो ड्राई रोस्ट करके रखे थे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। यहाँ पर हम एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें हमें अपने सारे मसाले डाल देना है। मसाले डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे हींग जो हमने रखी थी साइड में। अगर आप हींग पाउडर भी यूज़ कर रहे हैं तो इसी टाइम पर डाल दें आप हींग। इन मसालों को हमें एकदम बारीक सा पीसना है, दरदरा या मोटा नहीं पीसना है। देख सकते हैं हमने यहाँ पर पीस लिया है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे हल्दी पाउडर जो हमने लिया था। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो हमने लिया था। एक बार हम मिक्सी को वापस से चला लेंगे, ज़्यादा देर नहीं चलानी है, बाकी हमने सिर्फ थोड़ी देर ही चलाई थी।
मिक्सी को दो से तीन सेकंड के लिए, क्योंकि हमने पहले ही बारीक मसाला पीस लिया था। आप देख सकते हैं जो हमारे मसाले हैं वो एकदम बारीक हैं, बिल्कुल भी खड़े नहीं हैं
या मोटे-मोटे नहीं हैं। इन्हें हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप एक बार इसे घर पर बना कर रख सकते हैं और कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए एकदम बारीक सा हमने पीस लिया है, दरदरा या मोटा बिल्कुल भी नहीं है ये।
अक्सर होता है हमें sambhar बनाना रहता है मगर मसाला घर में नहीं होता या लाने वाला कोई नहीं होता है, तो इसे आप एक बार बनाकर कई बार यूज़ कर सकते हैं फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रख के। इसे अब हम रख लेंगे एक डब्बे में।
एयर टाइट कंटेनर में आप देख सकते हैं कलर भी बहुत अच्छा आया है इसका और खुशबू भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी आ रही है इस पाउडर की। एयर टाइट कंटेनर लेकर इसमें हम रख लेंगे। आप इस sambhar powder को कम खर्च और कम टाइम में घर पर एकदम आसानी से बना सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखिए यहाँ पर हमने sambhar masala भर लिया है अपने एयर टाइट डब्बे में और इसे हम फ्रिज में रख देंगे और जब हमें यूज़ करना होएगा तब हम इसे निकाल कर यूज़ कर देंगे और बाकी रख लेंगे फ्रिज में। बिना फ्रिज के भी आप इसे रख सकते हैं दो से तीन महीने तक का।